शंभाला के विशे में बहुत सारी चर्चाएं सामने आती रही हैं। कुछ लोग इसे दिब या अद्बुत शहर के नाम से भी जानते हैं। किन्तो ये कोई नगर या शहर नहीं है। इसका अस्तित्तो हिमाले में ही कहीं माना जाता है। तो क्या सच में शंभाला हिमाले पर ही कहीं मौजूद है भी या नहीं। कौन से लोगों ने वहां तक पहुँचने का प्रयास किया। क्या थे उनकी अनुभब और कल की अफतार का क्या है संबंद शंभाला से। इस सब कुछ आज की वीडियो में जानेंगे। दोस्तों मेरा नाम है पूजा चोधरी, स्वागते आपका Facts Guide चैनल में। इस चैनल पर आपको इतिहाज, सनातन धर्म वा आध्यात्म से जुड़े वीडियोस देखने को मिलते हैं। शंभाला की विशे में तरह तरह की कथाई, भ्रांतियां आपने शायद सुन रखी होगी। जैसे की शंभाला एक दिप्य आत्माओं का शहर है या भूमी है, या फिर भगवान कलकी का जन्म इस्थान इसी छेतर में होगा। ये भी आपने शायद सुन रखा होगा कि शंभाला में ही छिपे हैं वे चिरन जीवी जो भगवान कलकी और कली के युदि के समय प्रकट होंगे। आइए एक एक करके सारे उधारन देखते हैं। सबसे पहला उधारन देखते हैं जिससे शंभाला के अस्तित्तों के विशे में पहली सूचना मिलती है। भागवत पुरान के 12वे शकंद, 2 अध्याय, 38 वे शलोप और कलकी पुरान के 2 अध्याय, 15 वे शलोप में वढ़नित है। कि कल्यों के अन्त में भगवान विश्णु के दसवे अप्तार कलकी का जन्म सुमती नाम की महला की त्वारा होगा। उनकी पती विश्नु व्यास जी कि उनके जन के कुछ घंटो पूर भी मृत्यों हो जाती है, तथा कलकी के जन के कुछ समय बाद ही उनकी माता की भी मृत्यों हो जाएगी. तथा ये भी बढ़नित है कि परशुराम कलकी को वेद पुराणों वा युद्ध की सिख्षा दिख्षा का कारेभाल समालेंगे ये भी बढ़नित है कि वे शंभाला के 25 वे राजा या शाशक होंगे पुराणों के अनुसार जब मनुष्य जाती पून रूप से अपने अपने धर्म का त्याग कर देगी जब राजा ही लुटेरा पचोर बन जाएगा और राक्षसी प्रवत्तियां महाप्रबल होती जाएंगी तभी कलकी अपने सफेद खोड़े पर सवार होकर एक दिब्वित तलवार लेकर सैकडो सेनाओं का नेत्रत्तो करती हुए शंभाला से ही प्रकट होंगे विन सभी शक्तियों का सर्वनाष करेंगे जो अधर्मी हैं और सत्य धर्म को पुना उसकी चार पैर वाली अवस्था में इस्थापित करेंगे सनातन धर्म की चार पैर वाली अवस्थाएं आपने शायद पहले भी शायद सुना ही होगा कि भारत के भिन्ने भिन्ने जगहों पर मंदिरों में मौजूद चार इस्तंभों में से चारों इस्थम कलियों की प्रभाप से स्वता ही एक एक करके नस्ट या छोटे होते जाएंगे ये बात यहाँ पर काफी सत्य प्रतीत होती है उस नस्ट होते धर्म को कल की नवीन देशा दिखाएंगे पर नवीन तरीके से इस थिर वा सुरक्षित करेंगे भगवान के अवतार के द्वारा एक बार फिर से अधर्मियों का नाश कर सत्युक की पुना इस्थापना होगी आईएब जानते हैं शंभाला की इस्थती वा सत्यता के विशय में कई लोग ऐसा मानते हैं कि शंभाला एक सामराज्य है इस सामराजी के अंतरगत आठ छेत्र शामिल है शंबाला के ठीक मध्य में नौ मंजिला क्रिस्टल से बना एक परवत है इस परवत पर कमल सरूप में काल शक्र मंडल इस्थित है कहते हैं इस संदचना का निर्मान शंबाला के परथम राजा सुचंद्र ने करवाया था शंबाला की राजथानी कला है कहा जाता है कि हमारे महाकाब्यों में बर्णित अमर्चिरंजीवी जैसे की हनुमान्थी अस्वस्थामा इत्यादी आज भी शंबाला में ही कहीं निवासरत है कहा जाता है शंबाला वासियों के पास असाधारण पुद्धी तथा सबसे उन्नत तकनी की भी मौजूद है पिपिछले काल या समय में पुना जा सकते हैं वे अन्य ग्रहों वा आकाश गंगाओं के लोगों से संपर्क भी स्थापित करते हैं यहां की लोग अत्यंत सुन्दर, उर्जावान वा उनकी आयू एक हजार वर्ष से काफी अधिक रहती है वे पूर्टा स्वस्त रहते हैं उनकी कभी मृत्यू नहीं होती वे भविश्य में होने वाली घट्टाओं का पूर्वा नुमान लगा सकते हैं माना जाता है सभी वेद संभाला से ही उत्वन्द हुए हैं अभी तक इसकी इस्थिती के होने की बात की जाए तो मनुष्य ने इसकी तीन दिशाएं पता कर पाई है यानि की तीन आयाम पता कर पाई है चौथा आयाम भी होगा परन्तु अभी तक उसका पता किसी को भी नहीं चल पाया जो की समय बांद्रिक्ष है इसकी पाचवे आयाम तक देबताओं वा दिब आत्माओं के द्वारा ही पहुचा जा सकता है हमारे शरीर में साथ चक्र होते हैं जिने उर्जा प्रवाह द्वार कहा जाता है ठीक वैसे ही प्रत्वी में भी हमारे चक्रों के समान ही उर्जा प्रवाह द्वार मौजूद है तो यदि हम अपने शरीर के अंदर मौजूद चक्रों को जान सकते हैं तो हम अन्य आयामों तक भी पहुँच सकते हैं। हम एक ही समय में कई इस्थानों पर मौजूद हो सकते हैं। एक ही छड में ब्रह्मांड की यात्रा कर सकते हैं। समय में आगे या पीछे जा सकते हैं। इन्ही सब ज्यान को प्राक्त करने कई योगी साधक इत्यादी हिमाले यात्रप पर जाते हैं ताकि उन्हें इस तरीके की सिध्या मिल सकें जिससे उनमें भी दैबिये उरजाएं आजाएं। माना जाता है प्रत्वी पर सबसे उच्च कोटी की सकारात्मक उरजाएं हिमाले पर ही मौजूद हैं। आप खुद ही सोचो ऐसे वातावरण में ध्यान लगाने से अन्य ध्यान की तुल्ला में प्रभाग हजार गुना जादा होता है। इसी कारण से संतों का हिमाले जाना प प्रयास किया तो उन्हें पता चला कि शंभाला वास्तब में अस्तित्तों रखता है। पिछले 2000 वर्षों में हजारों लोगों ने शंभाला तक पहुचने का प्रयास किया। जिनमें से हिटलर, निकोलस, रोयरिच नाम के लेखक और सरजर भी शामिल है। निकोलस, रोयरि पहुचने की उसकी मुख्य प्रेर्णा चिंतामणी नाम के एक पत्थर को माना जाता है। कहा जाता है कि ये पत्थर आस्मान से गिरा था और ये एक चमतकारी पत्थर था। यदि उसे अपने हाथ पर रखकर कोई भी इच्छा प्रकट की जाए तो वह पूरी होती थी। उन्होंने अपनी पुस्तक शंभाला में लिखा है कि शंभाला समुद्र से भी पार इस्थान है तथा उसका धर्ती से कोई लेना देना नहीं है। यह एक शक्तिशाली स्वर्गिय छेत्र है। निकूलस रोईरिच ने अपनी पुस्तक में लिखा कि वो स्वैम लामा से पूछते हैं कि तुम मुझे शंभाला के विशय में कुछ बतलाओ। तो लामा ने कहा कि तुम पिरंगियों को इस विशय में कुछ भी नहीं पता है। तुम तो केवल जिग्यासा वश इसे पूछ रहे हो। घटित हो रहा है। उसे जादूई शीशे में जैसे देख लेता हो। उस शाशक का प्रकास समस्दुनिया के अंधिकार को खुद समाप्त करने की चमता रखता है। उसका सारा धन वो उन पर लुटाने को ततपर रहते हैं जिसे उसकी आवशकता हो। पुरेवेश्यो में, शंभाला में या स्वर्ग में शक्तिशाली, शक्तियों को एक साथ आना चाहिए। जितनी भी बुराई विद्दमान हैं, अंधेरा विद्दमान हैं उसे नश्ट करने को। पुरतेग व्यक्ति जो इस महान कारे में उनकी सहायता करेगा, उसे इसी प्रत्वी पर, इसी अवतार में सो गुना पुरसकार दिया जाएगा। और शंभाला के विरुद्द सभी पापी इसी अवतार में नश्ट हो जाएंगे, क्योंकि उनमें दया समाप्त हो चुकी है। निकोलस की मन में उठ रहे सभी प्रशनों के उत्तर तो दिये, परन्तु वहां वो पहुँच सकेगा, ऐसा कुछ भी नहीं बताया। तो निकोलस रोयरिज की पुस्तक से ये तो हमें ग्यात होता है और इस बात की पुष्टी भी होती है कि लामा ने जो कुछ भी शंभाला की विशे में बताया, वो काफी हद तक सत्य था। ऐसा माना जाता है कि सिकंदर ने भी शंभाला को पोजने का प्रयास किया था। अपने विश्व विजय, विश्व भ्रमन के दोरान, वो कई वैदिक विद्वानु को अपने साथ लेकर गया था। इसी दोरान उसने हिमाले की भी आत्रा की थी। और शंभाला के विशे में जब उसको पता चला, तो उसने शंभाला का भी रूख किया, लेकिन वो इसमें सफलना हो सका। जितने भी लोगों ने शंभाला तक पहुँचने का प्रयास किया, अधिकांशता भी विफल रहे। पर इससे ये तो सिद्ध होता है कि शंभाला एक बहुआयामी राज्जी है, इसे बहुआयाम चेतना के माध्यम से ही पाया जा सकता है। कई लोगों ने शंभाला यात्रा करने पब वापिस लोटने का भी वर्णन किया है। उन्होंने जो बताया वो काफी चौकाने वाला था। उन्होंने बताया कि अपने शरीर में इस्थे चक्रों को व्यवस्तित और जाकरत करके भी वहाँ पहुँचा जा सकता है। केवल शुद्य हिदय, दया, प्रेम, शुद्य बुद्धी वाले लोग ही शंभाला को देख और अनफब कर पाई है। अब अन्त में वह प्रश्न, जिस विशय पर आपको यूटूब पर तमाम वीडियो पर गूगल पर आर्टिकल मिल जाएंगे कि क्या वास्तब में इसी शंभाला से कल की भगवान प्रकट होंगी। तो माया कैलेंडर के अनुसार 2012 में कल्यूग समाप्त हो जाएगा। ऐसा बताया गया था। नास्त्रे दमस ने भी भविश्वानी की थी कि दुनिया 2022 में समाप्त हो जाएगी। एलिक्स ब्राजील ने काल चक्र पुस्तक में ये गर्णा की थी कि कल की 2898 में आएंगे। तुनिया का हर धर्म उस अपतार की बात करता है जो कल्यूग के अंत में आएंगे। जैसे कि यहुदी लोगों को मसीहा की परतीक्षा है, इसाई लोग ईसा मसीह की परतीक्षा रत हैं, बौद 25 वे शाषक की परतीक्षा कर रहे हैं। वैसे ही सनातन धर्म कलकी भगवान की परतीक्षा कर रहा है। अब हम कल्यूग वकलकी के विशे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे, क्योंकि जिग्यासा वश इस विशे पर तो आपने पहले ही कई बार रिसर्च कर रखी होगी। आप तो बस इतना वतला ये कि शंभाला के विशे में पुस्तकों में जो ज़्यान, वर्णित है, दर्ज है उसको जानकर आपको कैसा लगा। मैंने पूरा प्रयास किया कि आपको शंभाला के विशे में थोड़ा हटके नवीन जानकारी परदान करूँ। कि आपको आजकर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे एक लाइक कीजेगा, चैनल यदि सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब कीजे इसी तरीके के अन्य वीडियो के लिए और वीडियो को शेर अवश्य कीजेगा। मैं मिलूगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।